नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम कंप्लीट House wiring करना सीखेंगे, वो भी solar panel के कनेक्शन के साथ में। तो दोस्तों देखिए, यदि हमें solar panel के द्वारा कनेक्शन करना है तो हमें चाहिए एक solar panel. अब यहाँ पे जो हमारा solar panel है, इसमें से एक solar panel का वाटेज 250 है और ये आउटपुट में 24 वोल्ट देता है। यानी कि हमारा जो solar panel है इसका रेटिंग 250 वाट और 24 वोल्ट है। अब यहाँ पे जो हमारे पास solar panel है, इन सभी solar panel के पॉजिटिव टर्मिनल को आपस में हम शॉर्ट कर देते हैं कुछ इस प्रकार से। यानी कि ये जो हमारा पहला solar panel है इसका जो पॉजिटिव टर्मिनल है, उसके बाद ये जो हमारा दूसरा solar panel है इसके पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। इसी प्रकार से तीसरे के साथ और चौथे के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब जिस प्रकार से यहाँ पर हमने पॉजिटिव टर्मिनल को आपस में कनेक्ट कर दिया, उसी प्रकार से नेगेटिव टर्मिनल को भी हम कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर हमने नेगेटिव टर्मिनल को कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि ये जो हमारा solar panel है इसके आउटपुट power supply को ले जाके एक एमसीबी में कनेक्ट करना है। यहाँ पे जो हम एमसीबी इस्तेमाल करेंगे वो डीसी एमसीबी होगा। दोस्तों, जो हमारा डीसी एमसीबी होता है उसके ऊपर में आपको पॉजिटिव और नेगेटिव सिंबल मिल जाएगा। जो पॉजिटिव सिंबल होता है उसमें हमें फेज सप्लाई को कनेक्ट करना होता है और जो नेगेटिव सिंबल है उसमें हम नेगेटिव power supply को कनेक्ट करेंगे। यानी कि जो हमारा solar panel था उसका जो पॉजिटिव power supply है उसको हम ले जाके हमारा जो एमसीबी है उसके पॉजिटिव टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे और जो नेगेटिव power supply है उसको नेगेटिव टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे जो हमारा चारों solar panel है इसको हमने पैरेलल में कनेक्ट कर दिए। पैरेलल में कनेक्ट करने से यहाँ पे हमारे पास टोटल 1000 वाट हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे जो हम solar panel का कनेक्शन कर रहे हैं वो एक किलो वाट के लिए किया जा रहा है। अब ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटपुट टर्मिनल से जो power supply जाएगी वो एक इन्वर्टर के लिए जाएगा और यहाँ पे जो हम इन्वर्टर इस्तेमाल करेंगे वो hybrid solar inverter होगा। ठीक है, hybrid solar inverter का इस्तेमाल करने से बहुत सारे बेनिफिट हैं, उसके बारे में मैं आपको कभी और बताऊंगा। ठीक है, यहाँ पे हम केवल कनेक्शन को समझ लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा solar inverter है इसके पीछे में आपको बहुत सारे वायर और बहुत सारे टर्मिनल मिल जाएंगे कनेक्शन करने के लिए। तो यहाँ पे जो हमारा solar inverter है इसके पीछे में ये जो हमारा solar inverter का कनेक्शन है उसको कहाँ पे करेंगे एक बार समझ लीजिए। देखिए, ये जो हमारा solar panel है इसका जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है उसको लाके यहाँ पे जो आप टर्मिनल देख रहे हैं इसका जो पहला टर्मिनल है इस टर्मिनल पे हम पॉजिटिव वायर को कनेक्ट करेंगे और दूसरे टर्मिनल पे नेगेटिव power supply को कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा एमसीबी था इसमें जो पॉजिटिव टर्मिनल कनेक्ट थी उसके आउटपुट टर्मिनल से हम क्या करेंगे, पॉजिटिव वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो solar inverter है उसके इस टर्मिनल के पॉजिटिव टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि पहले वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद ये जो हमारा नेगेटिव टर्मिनल है इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो solar inverter है उसके पीछे में जो ये सेकेंड टर्मिनल है इस पे कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा solar panel का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया।
अब दोस्तों देखिए, हमारे घरों में हम केवल solar panel का connection नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारा जो solar panel होता है वो केवल दिन में काम करता है, रात के समय ये वोल्टेज को प्रोड्यूस नहीं करता। तो दोस्तों यदि हमें हमारे घरों में नाइट में power supply को कंज्यूम करना है तो उसके लिए हमें इलेक्ट्रिक पोल की जरूरत पड़ेगी, यानी कि इलेक्ट्रिक पोल से power supply को लेके आना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक इलेक्ट्रिक पोल है जिसमें से हमें power supply को लेके आना है। अब जो हमारा इलेक्ट्रिक पोल होता है वहाँ से power supply जो आती है वो सीधे ही एनर्जी मीटर में चली जाती है। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो आप एनर्जी मीटर इस्तेमाल करोगे वो बाई डायरेक्शनल एनर्जी मीटर होगा। इसके नाम से ही आपको मालूम चल गया होगा कि ये जो एनर्जी मीटर है वो दोनों तरफ से काम करेगा। यहाँ पे हम बाई डायरेक्शनल एनर्जी मीटर का इस्तेमाल क्यों करते हैं एक बार समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपने चार solar panel का इस्तेमाल किए, यानी कि कुल 1000 वाट आप बिजली पैदा करने के लिए solar panel का connection किए हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपके घर का लोड जो है वो 500 वाट है और आपका जो solar panel है वो 1000 वाट बिजली को पैदा कर रहा है, तो आपके घर में जो इलेक्ट्रिक power supply कंज्यूम हो रहा है वो टोटल 500 वाट हो रहा है। अब यहाँ पे जो आपका इलेक्ट्रिक power supply है वो 500 वाट बच जा रहा है। अब यहाँ पे जो 500 वाट इलेक्ट्रिक power supply बच गया है, ये जो हमारा इन्वर्टर है उसको क्या करता है, रिटर्न में इस इलेक्ट्रिक पोल को दे देता है, यानी कि हम बिजली वाले कंपनी को उधार दे देते हैं, ठीक है। अब रात के समय हमारा जो solar panel है वो काम नहीं करता है, उस समय क्या होगा कि हमारा जो इलेक्ट्रिक पोल है वहाँ से power supply को लेंगे। अब जो हमने power supply उधार में दिए थे उसको हम रिटर्न वापस ले लेंगे, जिससे फ़ायदा ये होगा कि हमारा जो बिजली का बिल है वो नहीं आएगा, यानी कि जो हमने उधार दिए थे वो वापस ले लेंगे नाइट के समय, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा इलेक्ट्रिक पोल था वहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और उसको ले जाके हमारा जो एनर्जी मीटर है उसके पहले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा एनर्जी मीटर है इसके दूसरे टर्मिनल पे हम न्यूट्रल power supply को कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये जो हमारा एनर्जी मीटर है इसके आउटपुट टर्मिनल से power supply को ले जाके हमें एक एमसीबी के साथ connection करना है। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एनर्जी मीटर है इसका जो तीसरा टर्मिनल है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और उसको ले जाके हमारा जो एमसीबी है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा एनर्जी मीटर है इसके चौथे नंबर टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो एमसीबी है उसके साथ connection कर देंगे। आप दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, आपका जो एनर्जी मीटर होता है उसका पहला टर्मिनल फेस के लिए होता है, दूसरा न्यूट्रल के लिए, और आउटपुट power supply में हमें तीसरे नंबर टर्मिनल पे न्यूट्रल power supply मिलता है और चौथे नंबर टर्मिनल पे फेस सप्लाई मिलता है, ठीक है। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा इन्वर्टर है इसके पीछे में आपको तीन केबल दिख रहे हैं। अब तीनों केबल में से ये जो केबल है ये हमारा इनपुट power supply होता है, यानी कि हमारा जो इलेक्ट्रिक पोल से power supply आ रही है उसके साथ इसका connection करना होता है। तो ये जो केबल है उसको हम ले जाके इस एमसीबी के साथ connection करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको connection बता देता हूँ। हमारा जो न्यूट्रल power supply था उसमें से एक बार को कनेक्ट करूँगा और उसको ले जाके इस केबल के साथ कनेक्ट कर दूंगा। इसी प्रकार से फेज सप्लाई को भी ले जाके इस केबल के साथ connection कर दूंगा। तो यहाँ पे हमारा जो solar panel है उसका भी कनेक्शन हो गया और जो हमारा इलेक्ट्रिक पोल है उसके द्वारा भी कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। अब दोस्तों यदि आप चाहें तो यहाँ पे बैटरी का बैकअप भी रख सकते हैं और ना चाहें तो नहीं रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बैटरी का भी कनेक्शन बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिएगा, यदि आप यहाँ पे चार Solar panel इस्तेमाल करें जो कि 1000 वाट बिजली को पैदा करेगा, तो, तो यहाँ पे आपको बैकअप के लिए चार बैटरी का इस्तेमाल करना पड़ेगा और हर एक बैटरी आपका 150 एएच का होगा और बैटरी का वोल्टेज 12 वोल्ट होगा। ठीक है, अब यहाँ पे जो आपके बैटरी है उसका कनेक्शन कैसे करेंगे समझ लीजिए। ये जो आपका बैटरी है, बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल होता है उसको ले जाके दूसरे बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। जिस प्रकार से यहाँ पे हमने कनेक्शन किए हैं सेम टू सेम इन दो बैटरी के लिए भी कर देंगे। नेगेटिव टर्मिनल को पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे, यानी कि एक बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल दूसरे बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे, जिससे कि ये दोनों बैटरी सीरीज में कनेक्ट हो जाए। अब हमें क्या करना है, ये जो दोनों बैटरी हैं इनको पैरेलल में कनेक्ट करना है। अब ये जो दोनों हमारे बैटरी हैं, इन दोनों बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को आपस में शॉर्ट कर देंगे, यानी कि इस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को इस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे। इसी प्रकार से इन दोनों बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को आपस में शॉर्ट कर देंगे, कुछ इस प्रकार से। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो आपका solar inverter है इसके पीछे में जो केबल दिख रहे हैं, रेड वाली और ब्लैक वाली, इन दोनों को आपको बैटरी के साथ कनेक्ट करना होता है। रेड वाले केबल को हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करेंगे और ब्लैक वाले को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो कुछ इस प्रकार से कनेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारा solar inverter था उसको जो इनपुट power supply देना था वो कंप्लीट हो गया है। दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा solar inverter है इसको हमने तीन इनपुट power supply दिए हैं। पहला तो Solar panel के द्वारा, दूसरा grid power supply के द्वारा, तीसरा बैटरी के द्वारा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे जो हमारा solar inverter था इसको हमने इनपुट power supply दे दी है। अब हमें इससे आउटपुट power supply लेना है। तो आउटपुट power supply हमें ये जो हमारा Solar panel है इसके इस सॉकेट के द्वारा मिलता है, यानी कि हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक प्लग टॉप का इस्तेमाल करेंगे और प्लग टॉप को इसमें कनेक्ट करके हम आउटपुट power supply को लेते हैं। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे हमें हमारे घर का वायरिंग करना है। तो हमारे घर के वायरिंग करने के लिए हमें दो चीज़ जरूर इस्तेमाल करना होता है। पहला तो एमसीबी और दूसरा RCCB. दोस्तों आपके घर में जरूर एमसीबी और RCCB का कनेक्शन करिएगा। एमसीबी क्या करता है, आपको overload का प्रोटेक्शन देगा और RCCB आपको इलेक्ट्रिक power supply के शॉक से बचाता है, यानी कि आपका जो RCCB है वो आपके लाइफ को सेफ्टी देता है। दोस्तों यदि आप ये नहीं जानते कि किस प्रकार से हमारा जो RCCB होता है वो हमारे लाइफ को बचाता है, तो प्लीज़ उसके लिए एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो हमारा प्लग टॉप है, प्लग टॉप का जो दाहिना पिन होता है उस पिन से हम एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और एमसीबी के साथ कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, ये जो हमारा दाहिना पिन होता है उसमें हमें फेस सप्लाई मिलेगा, यानी कि जो हमारा इन्वर्टर है उसका जो ये राइट वाली पिन है इसमें हमें फेस सप्लाई मिलेगा और लेफ्ट वाले पिन पे न्यूट्रल सप्लाई मिलेगा। तो इसी प्रकार से हम यहाँ पे भी कनेक्शन करेंगे। ये जो हमारा प्लग टॉप है इसका जो दाहिना पिन है उसमें हम फेस वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा एमसीबी है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। इसी प्रकार से ये जो दूसरा पिन है उसमें से हम न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा एमसीबी है उसके दूसरे टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा एमसीबी है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो RCCB है उसको इनपुट power supply दे देते हैं। अब दोस्तों देखिएगा, हमारा जो RCCB है वहाँ से हम power supply को अलग-अलग रूम के लिए डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम चार एमसीबी का इस्तेमाल करते हैं, चारों एमसीबी हम अलग-अलग रूम के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब हमें क्या करना है कि ये जो हमारा RCCB है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले आएंगे और सभी एमसीबी को फेज सप्लाई के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब जो हमारा न्यूट्रल power supply होता है उसको हम एक बस बार के साथ कनेक्ट करते हैं। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एमसीबी है इसके न्यूट्रल टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा बस बार है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड होता है वहाँ पे हमने कनेक्शन कर दिए solar के power supply के द्वारा। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ से हमें हमारे घर का वायरिंग करना स्टार्ट करना है। तो किस प्रकार से वायरिंग करेंगे देख लीजिए। दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे मैंने आपके लिए एक छोटा सा लेआउट बनाया हूँ जिसमें से आप ये देख सकते हो कि ये हमारा रूम नंबर वन है, ये रूम नंबर टू और ये हमारा किचन हो गया और ये हमारा washroom हो गया। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा रूम नंबर वन है, रूम नंबर वन में हम एक बल्ब और एक फैन का इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो हमारा फैन और बल्ब है इसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे हम एक switchboard का इस्तेमाल करेंगे और इसी रूम में हम एक पावर सॉकेट का भी इस्तेमाल करेंगे। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा रूम नंबर वन है, रूम नंबर वन के कनेक्शन के लिए ये जो हमारा पहला एमसीबी है इसका इस्तेमाल करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा switchboard है इसके किसी भी एक स्विच के साथ कनेक्शन कर देंगे। यहाँ पर हमने इस स्विच के साथ कनेक्शन कर दिए। अब यहाँ पे जो हमारे ये दोनों स्विच हैं, इन स्विच को भी हम फेज सप्लाई के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा सॉकेट है, इस सॉकेट को कंट्रोल करने के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे इस स्विच के आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो सॉकेट है उसके दाहिने वाले पिन के साथ कनेक्शन कर देंगे। उसके बाद में ये जो हमारा बल्ब है, इस बल्ब के कनेक्शन के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इस बल्ब को फेज सप्लाई दे देंगे। इसी प्रकार से ये जो हमारा फैन है इसके कनेक्शन के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करते हैं। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हम power supply देंगे डायरेक्ट नहीं देंगे, इसके बीच में हम रेगुलेटर का भी इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो हमारा रेगुलेटर है इसको इनपुट power supply देने के लिए ये जो हमारा स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से कनेक्शन कर देंगे। अब ये जो हमारा रेगुलेटर है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक बार को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा फैन है उसको फेज सप्लाई दे देंगे। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा फैन है उसको हमें कैपेसिटर के साथ भी कनेक्शन करना पड़ता है। दोस्तों यदि आप ये नहीं जानते कि किस प्रकार से हम फैन का कनेक्शन करते हैं तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हूँ, उस वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया हूँ कि हम किस प्रकार से फैन का कनेक्शन करते हैं, तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा रूम नंबर वन है, इस रूम नंबर वन में हम एक पावर सॉकेट का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये जो हमारा पावर सॉकेट है, इस पावर सॉकेट को power supply के लिए हम इसी एमसीबी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। पावर सॉकेट के लिए हम अलग से एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। यानी कि ये जो हमारा फोर्थ नंबर का एमसीबी है, इस एमसीबी का इस्तेमाल हम power supply के लिए करेंगे। यानी कि हमारा जो हैवी लोड होता है उसके लिए इस एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटपुट टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और ये जो हमारा switchboard है इसमें फेज सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे, यानी कि इस स्विच के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब ये जो हमारा प्लग टॉप है, इसके दाहिने पिन पे हमें फेज सप्लाई देना होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इस पिन के साथ कनेक्शन कर देंगे। यहाँ पे जो हमारा रूम नंबर वन है, रूम नंबर वन में हमने फेज सप्लाई का कनेक्शन कर दिए। अब हमें यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन करना है। तो न्यूट्रल सप्लाई के कनेक्शन के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा न्यूट्रल बस बार है, न्यूट्रल बस बार से हम एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा switchboard है इसके इस पिन के साथ कनेक्शन कर देंगे। यानी कि ये जो हमारा सॉकेट है इसका जो लेफ्ट हैंड वाली पिन है उसके साथ कनेक्शन कर देंगे। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो हमारा पावर सॉकेट है इसमें भी हमें न्यूट्रल सप्लाई देना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और ये जो हमारा पावर सॉकेट है इसके जो लेफ्ट पिन है उसमें हम न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्शन कर देंगे। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा फैन है इसको भी न्यूट्रल सप्लाई चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करेंगे और फैन को न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। इसी प्रकार से बल्ब को भी न्यूट्रल power supply दे देंगे। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा पावर सॉकेट है, पावर सॉकेट में एक मोटा वाला पिन होता है। इस मोटे वाले पिन पे हमें Earthing का कनेक्शन करना होता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारा जो Earthing होता है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इसको ले जाके सीधे ही हमारा जो मोटा वाला पिन है, यानी कि हमारा जो प्लग टॉप है, यानी कि हमारा जो सॉकेट है उसका जो मोटा वाला पिन है उसमें हम कनेक्शन कर देंगे। दोस्तों यदि आप ये नहीं जानते कि Earthing क्या होती है और हम कनेक्शन क्यों करते हैं, तो उसके लिए वीडियो बनाया गया है, उसको आप देख सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा ये वाला सॉकेट है इसमें भी मोटा वाला पिन है, इस मोटे वाले पिन को भी हमें Earthing के साथ कनेक्शन करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और इसको सीधे ही ले जाके इस मोटे वाले पिन के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा किचन है, इस किचन में हम एक बल्ब और एक फैन का इस्तेमाल करेंगे और ये जो हमारा बल्ब और फैन है इसको कंट्रोल करने के लिए एक switchboard का इस्तेमाल करेंगे और एक पावर सॉकेट का इस्तेमाल करेंगे हैवी लोड को कनेक्ट करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा किचन है इसमें power supply ले जाने के लिए ये जो हमारा सेकंड एमसीबी है इसका इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटपुट टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और ये जो हमारा switchboard है इसके किसी भी एक स्विच के साथ कनेक्शन कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, यानी कि कनेक्शन कर देंगे। अब ये जो दोनों स्विच हैं इसको भी हमें फेज सप्लाई देना होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से वायर को लूप करके फेज सप्लाई दे देंगे। अब देखिए ये जो हमारा सॉकेट है इसको कंट्रोल करने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा सॉकेट है उसके पिन के साथ कनेक्शन कंप्लीट कर देंगे।
अब ये जो हमारा स्विच है इसका इस्तेमाल हम इस बल्ब के लिए करेंगे, तो इस स्विच के आउटपुट टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा बल्ब है उसको फेज सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा फैन है इसको कंट्रोल करने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल करना पड़ेगा और इसके बीच में हम रेगुलेटर का भी कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा रेगुलेटर है उसको फेज सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा रेगुलेटर है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा फैन है उसको फेज सप्लाई दे देते हैं। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा सॉकेट है, इस सॉकेट का जो लेफ्ट हैंड साइड में जो पिन है उस पिन में हमें न्यूट्रल सप्लाई देना होता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा बस बार है इस बस बार से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको ले जाके ये जो हमारा सॉकेट है उसके लेफ्ट वाले पिन के साथ कनेक्शन कंप्लीट कर देंगे, जिससे इस सॉकेट को न्यूट्रल सप्लाई मिल जाए। अब यहाँ पे जो हमारा फैन है उसको भी न्यूट्रल सप्लाई चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और जो हमारा फैन है उसको न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। इसी प्रकार से ये जो हमारा बल्ब है इसको भी न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा washroom है, washroom में हम एक बल्ब का इस्तेमाल करेंगे और इस बल्ब को कंट्रोल करने के लिए केवल एक स्विच का इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए ये जो हमारा स्विच है, इस स्विच को power supply देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और इस स्विच को इनपुट power supply दे देंगे। अब इस स्विच के आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके बल्ब को फेज सप्लाई दे देते हैं। अब ये जो हमारा बल्ब है इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और इस बल्ब को न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। अब आते हैं दोस्तों इस पावर सॉकेट पे। ये जो हमारा पावर सॉकेट है इसको power supply देने के लिए यहाँ से वायर को लूप करके ले जाएंगे और इसको ले जाके सीधे ही स्विच के साथ कनेक्शन कंप्लीट कर देंगे। अब ये जो हमारा स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके हमारा जो सॉकेट है उसके दाहिने पिन के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब ये जो हमारा सॉकेट है इसको न्यूट्रल सप्लाई भी चाहिए, तो न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके इस सॉकेट को न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। दोस्तों ये जो हमारा switchboard होता है इसमें हमें Earthing का भी कनेक्शन करना होता है, तो Earthing का कनेक्शन करने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और जो हमारा switchboard होते हैं उसका जो मोटा पिन है उस पिन के साथ हम कनेक्शन कर देंगे। अब ये जो हमारा पावर सॉकेट है इसको भी हम Earthing के साथ कनेक्शन कर देते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, ये जो हमारा solar inverter है इसको हमें Earthing के साथ भी कनेक्शन करना होता है। तो ये जो हमारा solar inverter होता है उसको Earthing देने के लिए हम क्या करते हैं, जो हमारा Earthing है वहाँ से एक बार को लूप करके हमारा जो solar inverter होता है उसके बॉडी के साथ कनेक्शन कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए ये जो हमारा रूम नंबर टू है, रूम नंबर टू में हम एक फैन और एक बल्ब का उपयोग करेंगे। अब इस बल्ब और फैन को कंट्रोल करने के लिए एक switchboard का इस्तेमाल करेंगे और एक power switchboard का भी इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जिस प्रकार से हमने यहाँ पे रूम नंबर वन का कनेक्शन किए थे, सेम टू सेम कनेक्शन हम इस रूम के लिए भी करेंगे। तो एक बार समझ लीजिए, ये जो हमारा तीसरा नंबर का एमसीबी है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको ले जाके हमारा जो switchboard है इसके किसी भी एक स्विच के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब इन दोनों स्विच को भी हम फेज सप्लाई कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा switchboard है इस Switchboard में जो ये वाला सॉकेट है इसको कंट्रोल करने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो हम इसका भी कनेक्शन कर देंगे। इस बल्ब को कंट्रोल करने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे और ये जो हमारा फैन है इसको कंट्रोल करने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। इसके बीच में हम एक रेगुलेटर का भी कनेक्शन कर देंगे। यहाँ पे कनेक्शन सेम टू सेम इस रूम नंबर वन के जैसे होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा Switchboard है इसमें हम न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन कर देते हैं। इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हमारा जो बस बार है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और जो हमारा Switchboard है इसका जो ये लेफ्ट वाली पिन है उसमें कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा बल्ब और फैन है इसको भी न्यूट्रल सप्लाई देना है, तो हम क्या करते हैं यहाँ से एक वायर को लूप करके फैन और बल्ब को न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये जो हमारा Switchboard है इसको भी हम Earthing के साथ कनेक्शन कर देते हैं। अब ये जो हमारा पावर सॉकेट है इसको पावर सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और जो हमारा पावर सॉकेट है उसका जो स्विच है उसमें कनेक्शन कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा पावर सॉकेट है उसका जो दाहिना पिन है उसमें कनेक्शन कर देंगे। अब ये जो हमारा पावर सॉकेट है इसका जो लेफ्ट हैंड साइड में जो पिन है उसको न्यूट्रल सप्लाई देना होता है, तो उसके लिए हम यहाँ से एक वायर को लूप करके न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा मोटा वाला पिन है उसको हम Earthing के साथ कनेक्शन कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा House Wiring था वो भी solar panel के कनेक्शन के साथ में वो कंप्लीट हो गया है। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपको इस वीडियो के द्वारा किसी प्रकार का डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।